हेलो बिलकम दोस्तों आज मैं आपको गोवा का सिकंड मोस्ट फेमस बीच ले चल रही हूँ जो कि अरंबुल वीच के बाद रसिलों का दूसरा सबसे पसंदीदा बीच है लेकिन वीडियो में आगे बने से पहले आपसे रिक्ष्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन चरूर प्रिस कर लेना जिससे गोवा के ऐसे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचें तो चलते हैं और मैं आ अच्छा सा बीच दिखाती हूँ यहां पर आप देख सकते हैं वो रस्यन लड़की योगा करी है इस रास्ते में जितने भी घर हैं सभी में रस्यन रहते हैं अगर बात की जाए कि यह बीच कहां पर है और आप कैसे यहां तक आ सकते हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि यह बीच गोवा के सबसे फेमेस बीच अरंबुल वीच के पास है और यहां पर आने के लिए अरंबुल वीच से पैदल आना पड़ेगा क्योंकि यहां पर आने के लिए केवल यही रास्ता है जस्यन लोग अरंबुल वीच के बाद इस बीच को क्यों सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं वो वीडियो में आगे चलके आपको बताती हूं करना की बढ़ में आщее प्ली distributing केंज हो में टूंस किया अर्ड़ें भा़े ग्सक्यूंकि करतास् पीच्छ के लिए में वो जाने के शेऎ अर्ड़ेगे झालके के म牙 कि तूह और बहुद से एंगर। एंग अधिया कर दो आधिया कर दो आद कर दोगर। अम मैं बीच पहुंच गई हूँ इस बीच को कालचा बीच कहा जाता है और रस्चिन लोग इसे न्यूट बीच कहते हैं क्योंकि इस जगह पर आने के लिए रास्ता अच्छा नहीं है इसलिए यहां पर रस्चिन लोग अपनी जिंदिगी का पूरा इंज्वाइद करते हैं क क्योंकि रास्ता ना होने के कारण पुलीस या अनु कोई यहां पर नहीं आता है यहां पर रस्चिन लोग के साथ भारती लोग भी भिन भिन प्रकार के ड्रक्स लेते हुए मिल जाएंगे अगर मैं इस बीच के कॉर्णर में जाओंगी तो वहां पर सारे न्यूट्रसियन है लेकिन मैं वहां अभी नहीं जा सकती क्योंकि वहां पर सब ऐसे ही पड़े हुए है आप है आप इस अपने शुट्ट्रारियो जाओंगे भी जाओंगे वहां प्रण आप है क्योंकि एव में जाओंगे देट्र के अगर आप है क्योंके अपहां आप में बोड़े साय आपे आपा है ये सामने स्वीट बाटर लेक है जहां पर हमारे भारती लोग भरे रहते हैं अगर आपको स्वीट बाटर लेक का पूरा वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल में जाके चेक कर सकते हैं उन तो आपको स्वीब आपकाइब सकते हैं कर सेहरा अजय कर सेहरा अजय कर दो कि एलादार अपस्टेश झार नहीं वेलादारा अजय करा किता उतार नपता है झाल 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 मैं आपको बताना चांग की 10 साल पहले का इस वीच का वीडियो आप लोग देखोगे तो बेहोस हो जाओगी क्योंकि उस समय यहाँ पर इंडियन लोग नहीं आते थे लेकिन अब यहाँ पर इंडियन लोग भी आना सुरू हो गये हैं इसलिए रस्यन लोगों ने अपना इस्थान चेंज कर लिया है और थोड़ा आगे साइड चटानों के पीछे वो लोग रहते हैं अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर देना जिससे गोवा के ऐसे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचें और गोवा से डिलेटेड कोई फी जनकारी हो आप लोग हमसे कमेंट में पूश सकते हैं थैंक यू थैंक यू फोर वा